आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल Sea News के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
पीढ़ी दर पीढ़ी बदली तो मुद्रा का स्वरूप भी बदल गया। मुद्रा का स्वरूप बदला तो एक परिवार को खाने के लाले तक पड़ गए। जिस परिवार को मुगलकालीन दौर में 15 सोने की अशर्फियां मिलती थी, अब उसे तनख्वाह के रूप में 15 रुपए मिल रहे हैं, जिससे इस परिवार के समक्ष रोजी रोटी का संकट खड़ा हो गया है।
आगरा में एक परिवार ऐसा भी है जो 15 रुपए महीने की पगार पर परिवार का भरण पोषण करने के लिए मजबूर है। इस परिवार को पहले तनख्वाह के रूप में 15 सोने की अशर्फियां मिलती थीं। इसके बाद परिवार को 15 सोने की गिन्नियां मिलना शुरू हुई। फिर तनख्वाह के तौर पर चांदी के 15 सिक्के मिले और अब इस परिवार को पगार के रूप में भारतीय मुद्रा 15 रुपये ही मिल रहे हैं। ये 15 का आंकड़ा 5 पीढ़ियों से इस परिवार के साथ है, लेकिन अब ये आंकड़ा इस परिवार को खलने लगा है, क्योंकि 15 रुपए में घर चलाना परिवार के लिए बेहद मुश्किल है। सरकार से हर महीने मिलने वाली तनख्वाह से परिवार के लोग नाखुश हैं और ये पगार बढ़ाए जाने की मांग कर रहे हैं। यूं तो जब पगार का दिन आता है तो हर व्यक्ति का चेहरा खिल जाता है, लेकिन ये परिवार ऐसा है जब ASI यानी भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग परिवार के पास महीने की तनख्वाह लेकर पहुंचता है तो सबके चेहरे उतर जाते हैं, क्योंकि पगार के रूप में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग इस परिवार को महज 15 रुपये ही देता है। जी हां, हम बात कर रहे हैं ताजमहल की शाही मस्जिद के इमाम सैयद साजिद की। सैयद साजिद की 5 पीढ़ियां ताजमहल में स्थित शाही मस्जिद में अकीदतमंदों को नमाज अदा करवाती हैं। एक के बाद एक परिवार की पीढ़ियां अपने काम को हर दिन बखूबी अंजाम दे रही हैं, लेकिन मस्जिद के इमाम की तनख्वाह अब तक नहीं बढ़ पाई है। मुद्रा का स्वरूप जरूर बदला है, लेकिन अब यह महज 15 रुपये हर महीने पर आकर रुक गया है और परिवार इसी बात से बेहद परेशान है। ताजमहल के इमाम रहे मोहम्मद सादिक बताते हैं कि उनके दादा परदादा ताजमहल में स्थित मस्जिद के इमाम रहे। मुगलिया दौर में उनके पुरखों को तनख्वाह के रूप में सोने की 15 अशर्फियां मिलती थीं। उसके बाद उन्हें 15 सोने की गिन्नियां मिलने लगीं। देश आज़ाद हुआ तो इमाम के परिवार को तनख्वाह के तौर पर 15 चांदी के सिक्के मिलने लगे। इसके बाद वर्ष 1966 से भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग ने परिवार की तनख्वाह 15 रुपये महीने निर्धारित की थी, जो अब तक बरकरार है। मोहम्मद सादिक ने 18 साल तक 15 महीने की तनख्वाह में इमाम की नौकरी की।
15 रुपये में एक वक्त का आदमी चाय नहीं पी सकता, नाश्ता नहीं कर सकता, तो 15 रुपये महीना कैसे चलाएगा वो? तो ये बड़ी उसकी बात है। हमने इसके लिए कई बार मंत्रियों को और डीजी को लिखा है, डायरेक्टर जनरल को लिखा है और कहा है। इन्होंने कई बार हमें जवाब भी दिया है। हर बार कुछ ना कुछ कह देते हैं, अब के देखेंगे, अब के देखेंगे। इस बार अभी अनिल कुमार जी ने एक जवाब दिया है RTI में, तो उन्होंने जवाब ये लिखा है कि हम हम इससे ज़्यादा बजट नहीं है। तो ये बड़ी दुखद बात है कि इमाम के लिए बजट नहीं है, जबकि करोड़ों रुपया इसके लिए खर्च किया जाता है। ताजमहल के मरम्मत के लिए, तमाम हिफाजत के लिए इतना रुपया खर्च किया जाता है, CISF को इतना रुपया दिया जाता है, इमाम को तनख्वाह क्यों नहीं? भाई इमाम को आप सेंट्रल गवर्नमेंट की नहीं तो कम से कम राज्य सरकार की तनख्वाह तो दें, इतना तो दें कि इमाम तनख्वाह पूरी कर सके।
मतलब पहले पहले तो
देखिए, पहले मिलते थे 15 रुपये, 15 अशरफियाँ थीं, फिर 15 गिन्नियाँ हुई, फिर 15 सोने की सिक्के, चांदी के सिक्के हुए, और उसके बाद आज 15 रुपये कागज़ के हैं।
15
ये हमारा आबाई ख़ानदानी इमामत चली जा रही है।
कितनी पीढ़ियाँ हो चुकी हैं?
उससे पहले हमारे वालिद थे, दादा परदादा हमारे, अब तकरीबन करीब 4-5 पीढ़ी हमारी हो चुकी है यहाँ पर।
जी।
और
मेहनताने की अगर बात की जाए सादिक साहब, तो पहले क्या था, अब क्या स्थिति है?
ब्रिटिश टाइम में तनख्वाह मिलती थी पहले, अशरफियाँ थी पहले, फिर सिक्के चांदी के कर दिए उन्होंने। अब 15 रुपये मिलना हमें। पहले अब्बा ने लिया 40 साल 15 रुपये अब्बा ने ली, दादा ने हमारे, अब 15 रुपये हमें मिलना।
अब सादिक का बेटा बुरहान भी 2.5 साल से 15 रुपये महीने की पगार पर नौकरी कर रहा है। मोहम्मद सादिक और बुरहान का कहना है कि वे ताजमहल में स्थित शाही मस्जिद में तीनों टाइम की नमाज अदा करवाने पहुंचते हैं। वे कई बार सरकार से तनख्वाह बढ़ाने की गुहार लगा चुके हैं, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। ताजमहल मस्जिद कमेटी के पदाधिकारी भी इस मामले को लेकर कई बार ASI और सरकार से गुहार लगा चुके हैं, लेकिन नतीजा ढाक के तीन पात ही रहा है। मीडिया से हुई बातचीत में परिवार ने अपनी बेबसी तो बयां की ही, साथ ही ये सवाल भी उठाया कि क्या महंगाई के इस दौर में कोई 15 रुपए में अपने परिवार का पेट पाल सकता है। ASI ने वर्ष 1966 में इस परिवार की तनख्वाह 15 रुपये प्रति महीने निर्धारित की थी। उस समय 15 रुपये में परिवार की रोजी रोटी चल जाती थी, लेकिन आज के दौर में जब महंगाई चरम पर है और ASI के उन तमाम कर्मचारियों और अधिकारियों की सैलरी में प्रतिवर्ष इंक्रीमेंट होता है, तो आखिर ताजमहल की शाही मस्जिद में इबादत का जिम्मा संभालने वाले शाही इमाम की सैलरी में बढ़ोतरी आखिर क्यों नहीं की गई। Vijay Baghel, Sea News, Agra.